हाई गाई लोलकम बेक टो माई चैनल आज हम पोर्ट के उपर पैंटिंग करने वाले किस तरीकिते हम पोर्ट को एक अच्छा डिजाइन कर सकते हैं और किस तरीकिते हम पैंटिंग करें ब्रेश की हैं से और यहाँ पर मैंने इस kruड के उपर दो गोट किया है अक्रेशन करें पर इस जादा अच्छा नहीं दिखा था तो फिर मैं इसके उपर साइकंड कोट किया है जिससे यह काफी ठीक लग रहा है इसके बाद भी पोट पे दो कोट करने के बाद में हम यहाँ पर ये ब्रुश की हैल्प से इसके उपर डिजाइन करेंगे ये ब्रुश फाइबर ग्रासsk की हैं जो काफी अच्佑श है जिस से काफी अच्छ है और डिजाइन काफी सुन्दर बनती है और ये white color का paint किया है मैंने इसके उपर इसको एक base देने के लिए अब हम इसके उपर resign करेंगे pencil के help से आप अपने हिसाब से कोई भी design अपने port को दे सकते हैं यहाँ पर एक मैं simple से resign करूँगी इस port के उपर और पहले मैं उसे अच्छे से draw कर लूँगी फिर इसके बाद ही brush की help से मैं इसे अच्छे से भरूँगी कर लोर्त त्हिंगे कर ऊच्छे से मिम्लेगी इसम्राण ही इसा झालब झाल कर दो खड़िए क्यों जा करेंगे इस दो घ् höच्छे से टो कियाओी रूब। झाल झाल यहां पर वाली डिजाइन के लिए यहां पर परपा कलर का यूज़ कर रहे हूं यहां पर आप अपनी पसंद का आप अपनी पूट को कोई भी कलर दे सकते हैं इस तरीके से मैं पूरे पूट को कलर करके और इसे झाल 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 झाल, झाल झाल